हेलो एवरीवन, नमस्कार। आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल asgoodlife में। आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, एकदम खुश होंगे और बिल्कुल तंदुरुस्त होंगे। मौसम कैसा है और कैसी सर्दी आपके यहाँ पे पड़ रही है, बहुत बुरी हालत है। मैं अपने देख रही हूँ, कई बार ना शॉल में <laughs> उल्टे पुल्टे हो जाते हैं। इतना ठंडा मौसम है, बिल्कुल भी ये देखिए धूप का कहीं भी नामो निशान नहीं है और हवा। कपड़े हिल रहे हैं, मैं बाहर आई थी, मैंने चलिए बाहर से ही शुरू करती हूँ। कपड़े वाइट धुले थे, कपड़े बिल्कुल नहीं सूखते हैं, तीन तीन दिन के कपड़े हो जाते हैं लेकिन सूखते नहीं हैं। ऐसा मौसम का हाल है और बिल्कुल भी आज नहीं लगता कि सूर्यदेव दिखेंगे। हालांकि दिख तो बहुत दिन से नहीं रहे हैं, एक कम से कम एक वीक हो गया है, लेकिन थोड़ा बहुत दोपहर के टाइम आ जाते हैं, आज बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ज़्यादा ठंड वाला मौसम आज है। टाइम हो रहा है दोपहर के दो बज रहे हैं और अब जो है सारा काम तो ख़त्म पहले ही हो गया था। सर्दी में थोड़ा जल्दी जल्दी काम करते हैं और लिमिटेड काम होता है, बहुत ज़्यादा काम मैंने आज नहीं किया। दिन है आज थर्सडे का, तो आज शॉप पे भी नहीं जाना है, शॉप बिल्कुल नहीं आज खोलनी है, इतनी सर्दी है। आ, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा। आज बच्चों को खाना है, क्या खाना है? vegetable maggi. तो मैं मैगी बनाने जा रही हूँ और दोपहर के दो बज चुके हैं। अब मैं अपना व्लॉग शुरू कर रही हूँ। व्लॉग क्या देखती हूँ, पूरा करती हूँ या भी थोड़ा बहुत ही करती हूँ। सर्दी में कुछ करने का मन नहीं करता, बहुत ज़्यादा सर्दी है। चलिए चलते हैं, शुरू करते हैं।
यहाँ पे मैंने एक शिमला मिर्च ली है, एक गाजर ली है, एक टमाटर और एक प्याज। तो ये सारे मुझे चॉप करने हैं और अपने देसी अंदाज में मैं यहाँ पे चॉप कर रही हूँ। ये देखिए, इसमें मेरी स्पीड ना बहुत अच्छी खासी चलती है, लेकिन अगर मैं ऐसे चॉपिंग बोर्ड पे करती हूँ तो उसमें मुझसे थोड़ा सा धीरे धीरे होता है। तो ये अपना देसी स्टाइल है। इसमें मैं लेंथ वाइज ही सब कुछ कट करूँगी, जैसे चाउमीन में करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से, क्योंकि जो मैगी है वो भी थोड़ा सा लेंथ में ही है, तो उसी तरीके से मैं करने वाली हूँ। वैसे तो छोटा छोटा भी कर सकते हैं। प्याज भी मैं ऐसे ही लेंथ वाइज कट करूँगी और फिर इसके ना लच्छे अलग हो जाएंगे, जो प्याज है ये लेयर अलग हो जाएंगी इसकी।
सारी सब्जियाँ मैंने कट कर ली है और जो मटर है उनको हल्का सा मैंने बॉयल किया है, बहुत ही हल्का सा, क्योंकि फिर वो बिल्कुल एकदम कच्चे कच्चे रह जाते हैं, बच्चों को पसंद नहीं है, तो हल्का सा उनको मैंने कर लिया है, एक बॉयल आने दिया और बस सॉफ्ट से हो गए। यहाँ पे कढ़ाई चढ़ाई है, उसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है और फिर ये लहसुन है बारीक बारीक मैंने जो चॉप किया है। लहसुन जितना आपको फ्लेवर पसंद हो उतना डाल सकते हैं, मैंने कम ही डाला है। और हरी मिर्ची थी एक बारीक बारीक, वो भी कट कर ली है। और बस साथ में ये जो है प्याज भी मैं ऐड कर देती हूँ, कलर चेंज नहीं करना है बस। लहसुन को तो मैंने थोड़ा सा भून लिया क्योंकि बच्चों को ना कच्चा फ्लेवर पसंद नहीं है, लेकिन प्याज को भूनना नहीं है, बस हल्का सा इसको यहाँ पे चलाना है कुछ सेकंड के लिए। और ये देखिए ट्रांसपेरेंट सा दिख रहा है, तो साथ में ही मैं सारी सब्जियाँ इसमें ऐड कर दूँगी। हाँ, बारीक बारीक कटी हुई हैं एकदम, तो ये बहुत जल्दी हो जाती हैं, इनमें टाइम नहीं लगता। तो बस तेज़ आंच पे इनको मुझे भूनना है यहाँ पे। और मैं इसमें मसाले वगैरह कुछ भी, मतलब मसाला या फिर सॉसेस वगैरह कुछ भी ऐड नहीं कर रही हूँ। मैगी बना रही हूँ, बस जो मैगी मसाला रहेगा उसी के साथ। हल्का सा मैं यहाँ पे सॉल्ट डालूँगी वेजिटेबल के हिसाब का, हाँ, कि फिर बहुत ज़्यादा कम ना रहे, क्योंकि मैगी मसाला जो डालने वाली हूँ मैगी का तो उसी में रहता है, लेकिन यहाँ पे इनके नाम का मैंने डाल दिया है। और ये है मैगी सिंपल वाली, ये मैं बनाने वाली हूँ। ये छः का पैक है, तो मैं यहाँ पे जो फोर पैक है वो बनाने वाली हूँ। सिक्स पैक वाला ये पूरा बड़ा है, ये बनाऊंगी, या फिर छोटे होते हैं तो छोटे बन ही जाते हैं कम ज़्यादा, लेकिन ये बड़ा था तो इसमें मैं बचा के रख दूँगी, सारे नहीं बना रही हूँ। और सबसे पहले मैं डाल रही हूँ ये मैगी मसाला के जो पाउच इसमें दिए गए हैं, चार ये डालूँगी, तो चार इसमें मैं पाउच डाल दूँगी ये कट करके। और बस इनको ज़्यादा नहीं तोड़ूँगी, ऐसे ही एक एक मतलब बीच में से तोड़ लिया है। और अब जाएगा इसमें पानी, पानी उसी हिसाब से जाएगा जैसे हम मैगी में डालते हैं। कुछ लोग तो एकदम बिल्कुल सूखी सूखी सी बनाते हैं, तो मैं उतना भी नहीं बना रही हूँ, मीडियम जैसी नॉर्मल मैगी हम बनाते हैं घर में वैसा ही बना रही हूँ। थोड़ा सा कम पानी भी जा सकता है, लेकिन मैं इसमें डाल रही हूँ जैसे एक कप के हिसाब से ना, करीब चार कप पानी मैंने इसमें डाल दिया होगा।
maggi रेडी हो गई है और मैंने सर्व कर दी है बच्चों को देने के लिए। ये देखिए, और, अ, स्टीम देखिए कितनी फोग फोग हो रहा है, क्योंकि एक तो सर्दी ज़्यादा है, सर्दी में और भी ज़्यादा होता है और सर्दी के सीज़न में होता तो है ही, लेकिन जैसे आज सर्दी हो रही है उसमें देखिए कितनी भाप भाप उठ रही है पूरी, और गरम-गरम खाने का मन कर रहा है।
हाँ जी बेटा जी, फरमाइश पूरी, कुछ मज़ा आया टेस्ट?
हम्म। टेस्ट बेहतरीन एकदम।
और इधर देखो, इधर बिल्कुल बेहतरीन नहीं है, है ना?
मटर कच्चे हैं।
<laughs> देखो इससे मटर बिल्कुल पसंद नहीं, वेजिटेबल बिल्कुल पसंद नहीं, और ये इसकी, इसकी फरमाइश थी वेजिटेबल वाले, है ना? और श्रेय बाबू को चाहिए बिल्कुल सिंपल, है ना? कल क्या है? कल दूसरा एग्जाम।
मैथ्स का पेपर।
हम्म, किस चीज का? मैथ का।
मैथ्स का।
कल श्रेय का दूसरा एग्जाम है, एक इसका हो चुका, एक सेमेस्टर कंप्लीट।
कल भी सुबह जाऊंगा मैं।
बैठ के खा ले बाबू। maggi खा पी ली और अब बैठ गई हूँ। ये देखिए अपने असली रूप में आ गई हूँ मैं। सर पे मेरे स्कार्फ, जो कि मेरा बहुत बहुत फेवरेट है, बहुत पसंदीदा जिसको बोलते हैं वो है। और शॉल है मेरा ये मोटा सा प्योर वूल का। <laughs> आज छुट्टी का मैं पूरा जो है मज़ा ले रही हूँ, एंजॉय कर रही हूँ। आज शॉप पे नहीं जाना, तो बस आज पूरा दिन बनाना खाना यही चलने वाला है। नहीं, अभी मैं काम पे लगती हूँ, मैं करूँगी प्रेस, क्योंकि छुट्टी के दिन ये काम तो हो ही जाए। और फिर आज मुझे कुछ और भी बच्चों ने बोला है बनाने के लिए, टमाटर रखे हैं बहुत सारे, तो आज मैं बनाने वाली हूँ tomato soup, वो भी आज बनाऊंगी। कई दिन से, क्या कितने दिन से बोल रहा है श्रेय, लेकिन उस टाइम मैं शॉप पे होती हूँ, नहीं बनता, तो आज मैं बना के रहूँगी। <laughs> तो आज पूरा दिन यही चलेगा। अभी मैं थोड़ी सी प्रेस कर लेती हूँ। सोच रही थी कि आज मैं दिन में सोऊंगी, पहले सोते थे जब शॉप नहीं थी बाहर, लेकिन नहीं, फिर प्रेस रह जाएगी। आजकल कपड़े सूखते नहीं हैं तो प्रेस से ना थोड़ा सा गर्म से हो जाते हैं, लगता है कि हाँ सूख गए, तो जिन पे नहीं करनी उन पे भी मैं करके रखने वाली हूँ। चलिए तो मैं काम पे लग जाती हूँ और फिर मिलते हैं आपसे tomato soup के साथ। उस बीच में तो अभी हाँ चाय बनानी है, अभी तो चाय का टाइम। श्रेय चाय बना दो बेटा, मिले नहीं <laughs> कहीं नहीं मिली, देखिए अच्छे से। श्रेय पता नहीं चाय बनाएगा नहीं, ये अपनी तैयारी कर रहा है। मैं ही चाय बनाती हूँ क्योंकि पीनी भी मुझे ही है और मतलब पापा के लिए बनाऊंगी, सबके लिए। तो चलिए जी चाय पे मिल लेते हैं, कोई बात नहीं है, या फिर सूप में तो मिलेंगे ही। सूप में नहीं, मतलब सूप के टाइम पे।
हाँ जी, देखिए ढेर सारे कपड़े हो गए हैं प्रेस और कुछ लगा भी दिए हैं। इतने सारे कपड़े थे, ज़्यादा टाइम नहीं लगा आज करने में क्योंकि कुछ ना वूलन है, वूलन भी गर्म से करके अच्छे से रखने पड़ रहे हैं। ऐसा लग रहा है जैसे धूप में सूखे नहीं ना कि सारे ही कपड़े गिल्ले हैं। तो ढेर सारे कपड़े कर दिए और कुछ रख भी दिए, टॉवल्स वगैरह भी धुले थे तो इनको भी जो है प्रेस ही करना पड़ा। और उधर देखिए फोल्डिंग डाला हुआ है, इस पर डालेंगे। गिल्ले जो बाहर के कपड़े थे बिल्कुल भी नहीं सूखे हैं, हालत बहुत ख़राब हो रही है बस।
बीच में चाय वगैरह का मैंने कुछ रिकॉर्ड नहीं किया था, फिर प्रेस वगैरह में भी लग गई थी। तो अब पूजा भी मैंने कर लिया, एक ही बार मैं काम में लगी हूँ, आजकल पूजा जल्दी हो जाती है। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ टमाटर, और वो टमाटर मेरे छांटा छोटी सी चल रही है जो कि ज़्यादा सॉफ्ट से हो रहे हैं, वो मैं ले रही हूँ। और यहाँ पे वन के जी मैंने टमाटर ले लिए हैं क्योंकि मेरे पास डेढ़ किलो करीब टमाटर हैं, तो उनमें से मैंने एक किलो ले लिए हैं, जिनको मैं यहाँ पे मोटा मोटा ये कट कर रही हूँ, एक के चार हिस्से कर रही हूँ। आज बिल्कुल सिंपल तरीके से, डिफरेंट तरीके से बोलूँ, कुकर में मैं आ, जो है tomato soup बनाने वाली हूँ। एक मैं यहाँ पे गाजर इसमें डाल रही हूँ, इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा और थोड़ा सा कलर भी अच्छा आएगा। तो एक गाजर ली है मैंने, आप चाहे दो भी ले सकते हैं, लेकिन फिर टेस्ट ज़्यादा जो है गाजर का आ जाएगा। एक मैं यहाँ पे प्याज ले रही हूँ, प्याज ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक प्याज, थोड़ा सा मैंने लहसुन भी लिया है, छः सात कलियाँ लहसुन की ली है। सर्दी में वैसे भी लहसुन अच्छा रहता है तो इसलिए। और बस यहाँ पे मैंने कुकर में सब कुछ डाल दिया है। इसमें जाएगा पानी, इसमें यहाँ पे मैं एक डेढ़ गिलास पानी डाल दूँगी, क्योंकि पानी तो हम बाद में भी ऐड कर सकते हैं अगर चाहिए। और टमाटर के अंदर भी बहुत पानी है, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे सॉल्ट ऐड किया है सिंपल। और यहाँ पे मैंने काली मिर्ची भी ऐड करी है जो कि पाउडर ही है, यहाँ पे साबुत भी कर सकते हैं। और बस इसको मिक्स करके मैं यहाँ पे लिड लगा के दो इसमें विसिल आने दूँगी और ये हमारी जो है टमाटर पक के रेडी हो जाएँगे।
ये मैंने रख दिए हैं टमाटर, मतलब बॉयल हो गए हैं, इनको थोड़ा देर ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। गैस ऑफ हो गई है। और इधर मैंने साथ के साथ चढ़ाई है खिचड़ी, काली दाल वाली खिचड़ी। पापा ने बोला है कि खिचड़ी बनानी, सर्दी हो रही बहुत ज़्यादा, तो उनकी खिचड़ी भी लगभग बन जाएगी उसी टाइम तक, क्योंकि आज घर पे हूँ तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा। और फिर मैं करती हूँ, बर्तन वगैरह पड़े हैं थोड़े से, और बस फिर देखती हूँ सबका क्या बनेगा। सबका तो भी मुझे पूछना पड़ेगा क्या क्या बनने वाला है, क्योंकि खिचड़ी और पहले तो सूप ही होगा, क्योंकि हमारा खाना ना बहुत लेट होता है, तो अभी नहीं होगा। आज पापा का जल्दी कर देते हैं क्योंकि मैं घर पे हूँ, नहीं तो लेट ही होता है रोज़। क्या होगा, इतनी मौसम ख़राब है, मतलब धूप नहीं निकलती, बड़ा अजीब सा लग रहा है।
तो जी चलिए देखते हैं, थोड़े से कपड़े बचे हैं वो संगवा लेते हैं और जब तक फिर से देख रहा है गैस निकल गई नहीं। <laughs> फिर जो है टमाटर को पीसते हैं, प्योरी बनाते हैं और फिर सूप रेडी करते हैं।
तो यहाँ पे प्रेशर डाउन हो गया है कुकर का और टमाटर बहुत ही बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं। अदरक भी डाला था मैंने थोड़ा सा इसमें, वो शायद दिखा नहीं था और मैंने बोला भी नहीं था, तो वो भी डाल दिया था। अब सब इसको जो है पहले मैं अच्छे से इसको मैश ऐसे ही करूँगी जितना हो सकता है, क्योंकि अभी ये लिक्विड है और गर्म भी काफ़ी है, तो ऐसे ही मैं इसको मैश करूँगी और फिर इसका जो है पानी छान लूँगी। जो ऊपर का मटेरियल बचेगा थिक थिक सा, उसका मैं पेस्ट तैयार कर लूँगी। मतलब पेस्ट ही बनेगा, थिक हो जाएगा, या फिर प्योरी तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए इसको मैं छान लेती हूँ। यहाँ पे मोटा मोटा सा जो इसका पानी है ना, नीचे का जूस बन गया है वो, या सूप ही बोल लूँ जो भी है, तो ऐसे इसको छान लूँगी। फिर वो जल्दी पिस जाएगा और थोड़ा रहेगा क्वांटिटी में, जल्दी ठंडा भी हो जाएगा। क्योंकि मैंने काफ़ी सारे टमाटर लिए, अगर आप एक दो लोगों के लिए बना रहे हैं तो फिर तो जो है थोड़े का ही बनेगा। ये देखिए सारा मैं यहाँ पे छान रही हूँ और उसको अलग कर रही हूँ। इसकी मैंने मिक्सी में प्योरी बना ली थी और ये भी मैंने छान दिया है। ये देखिए बहुत ही थोड़ा सा ऊपर बचा है, जो छिलका वगैरह बीज वगैरह का बचा है ना, तो बीज ही समझ लीजिए इतना बचा है। और बढ़िया थिक, कुछ भी थिकनेस के लिए मैं इसमें कॉर्न स्टार्च, कॉर्नफ्लावर कुछ भी नहीं डाल रही हूँ, तो ऐसे ही मैं इसको बनाने वाली हूँ। यहाँ पे मैंने बहुत ही थोड़ा सा घी लिया है। बटर लेते हैं वैसे तो बटर और ज़्यादा टेस्टी लगता है, लेकिन बटर घर वाला है उसमें थोड़ा सा ज़्यादा झाग से होते हैं। और यहाँ पे मैंने डाला है इसमें एक तेज़ पत्ता तोड़ के और थोड़ी सी काली मिर्च और डाल दी है, क्योंकि उस टाइम मैंने थोड़ी डाली थी। तो हल्का सा इसमें ये जो है तड़का सा भी लग गया है। और इसको हम पहले भी कर सकते हैं, जो प्रोसेस मैंने ये अब किया है वो हम कुकर में डालने के टाइम भी कर सकते थे। कुछ लोग जीरा भी डालते हैं, लेकिन ये मैं अपने स्टाइल में बना रही हूँ और सच में इस तरीके से एक बार आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। सिंपल है, इजी है और जल्दी भी बनता है। काला नमक भी मैंने यहाँ पे इसमें ऐड करा है टेस्ट के हिसाब से, बहुत टेस्टी लगता है। तो दोनों नमक आप यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा डालें। और ये देखिए बस पकने के लिए छोड़ दिया था, थोड़ी सी देर इसमें जो है पकने में लगी है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा। और सूप हमारा एकदम रेडी हो गया है। और थिकनेस आप देख सकते हैं, कुछ भी मैंने इसमें ऐड नहीं करा है। और कलर तो आया ही कितना खूबसूरत है। और हाँ, एक चीज़ इसमें कट हो गई है, मैंने इसमें एक से डेढ़ चम्मच चीनी डाली थी टेस्ट को बैलेंस करने के लिए, क्योंकि टमाटर फिर जो है खट्टा खट्टा सा होता। तो परफेक्ट सूप बनके हमारा रेडी है, जिसके ऊपर मैंने फ्रेश मलाई को फेंट के क्रीम बना के वो भी सर्विंग के लिए डाल दिया है। और बस एक धनिया पत्ता डाल के सर्व करते हैं। बहुत टेस्टी बना है, बच्चों की काफ़ी टाइम से इच्छा थी <laughs> तो आज पूरी हो गई।
गर्मा गर्म सूप के बाद जो हमारा डिनर है वो आप देख लीजिए, काली दाल की खिचड़ी, जो कि यूपी स्टाइल या विलेज स्टाइल बोलूँ, गाँव स्टाइल बोलूँ, बहुत ही टेस्टी बनती है और ढेर सारा जाता है इसमें घी। ये देखिए, और थाली में सर्व करके गुड़ के साथ, जिनको गुड़ पसंद है। और ये मैंने यहाँ पे खाना लगा दिया है, वहाँ पे मैंने गाजर वगैरह कट करके सुबह की तैयारी करके रख ली है। तो इस तरीके से सारा काम अच्छे से मैनेज हो गया। और आ जाइए आप लोग भी काली दाल की खिचड़ी खाने के लिए सर्दी में। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ आपसे आने वाले नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.